पंजाब दे विच चोना जड़ियां ने वो बिल्कुल नजदीक आगी हैंने ते सारीयां पार्टियां पॉपना परचार कर रही हैंने पर जो असी देख दिया हरोज तो आट इप कैमरें जरीए जो कॉंग्रेस है मतलब एक लगदा के उनना दी पार्टी जड़ी एक सरकस बन गी है आपस दे विच लडाईयां पंजाब पेच्छे नहीं आपस दे विच लडाईयां ने कुर्सी पेच्छे राजा बढ़िंग जी ने अज़िक है कि मनपीद वाला मेनों हरा रहे है महाराणी प्रनीद कौर केप्टन वस्ते परचार कर रही है उधी पार्टी हो रहे है बीजेपी ना लाइंस है ते ओंपी कॉंग्रेस तो हैं और अब वहां चल रही है ने शैद आज जलंदर अपना पट्याला देवें चमिशा जी जा रहे है ने शैद कमल दा फुल जिड़ है ओ महाराणी प्रनीद कौर पाज पाजवान कर जी साइद चन्नी सावग प्राजड है ओंगर्जी नूँ हरा रहे हो तो राना गुर्जीजी दा बेटा ओंगर्जीन सुल्तानपूर लोधी तो और परचार करन उधे वास्ते राना गुर्जीज जा सकते आपसे मिल के बोट चोना नहीं लड़ सकते ओ पंजाब नों की पर विख देंगे कि दूझे पास से आमाधि पार्टी है कि सारे वर्कर तो लेके नैशनल कन्वीनर तक सारे एक कांग did not yes family bonding आँ एक अब दूझे दे परवार है और पंजा थो ऊंट या क्योंर जो पर चार्च लाया हुआ सारे ने कोई किसे की समदा सीं छलक पट जान नेगनिग निक होरी है असी स्कूलां दिख कर रहे आं हसपताणा दिख कर रहे हैं बेरिव्चरीन आटल जो ब्रेर्ट ।र करें कल में तूरी सीगा बहुत सारे कुड़ी यह मिलियां मैं MSC मैथ मैं करें नहीं जाना चांदी बीरबाण के सानुए थिरा ख़लो रोण लगे जाने लोग नहीं जाना चांदे मजबूरी लेके जान दियों नूँ असी उधी गल कर रहे हैं कि काम देमांगे इंडस्ट्री नूँ बापस लेके आमांगे माफिया राजदा खातमा करांग खेती नूँ पहरांसिर करना है तो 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 की कह रहें ने केज़री बाला हर्याने दया है को अंतमान आए हैं ओव है यह यह मुद्दे नहीं पंजाब दें सो मैंनों यह दस हो ते मुद्दे ने उन्हों पुले ही नहीं जितों बखलाहाट चाह जान देना फिर फिर वो पर लोग का देनार पबलिक देनार राफ्ता कैम कर रहे हैं करकर दा कुंडा खड़का रहे हैं और सीम साब आये ने अज तो बाद अठारा तीक तक जिनेचर परचार पंजवे तक खतम नहीं हुंदा इप जाब रेंगे कुछ थामा तेसी कठे परचार करांगे उस्तों बाद यह लाग मैं किते होर दुझे एरिये चलाग हो जांगे ताके क्योंकि ए देखो के कॉंगरस दे सारी उमीदवार जिड़े ने वो स्टार परचार कंदी वेट कर रहे ने और स्टार परचार किते ने नुजोसीतु जी कहने मैं ता इस्ट तो निकड़दा नहीं सुनील जा तो इस घर के असी वुशेश जाड़ी करनी सटतो सतर सीटांसी जाया है यहां कई दो दो बारी भी जाया है आगले पंच देना दे वेच्चा असी बाक्की देविच भी रपीट भी होंगे नमेत आमा भी जा मगे तो कॉंग्रस दी आपसी लड़ाई को कॉंग्रस दी आपसी खिच्चो तान काटो कलेश यह पंजाब नों फ्रूचर नहीं दे सकता पंजाब नों एक स्टेबल गोवर्मेंट चाहिए मजबूत सरकार चाहिए ज़िए ज़िए आमानी पार्टी तो दे सक दिये और लोग क कि सर्वे बगारा भी तो अब कि मैं हूं बेंति करूंगा मुखमंत्री दिल्ली नैसल कुईनर के जरिवाल साब नूं क्यों तो अडिनार विचार करें अभी भगवंत्मान जी ने बहुत महत्वपून बात कही है कि जो पार्टी मिलके चुनाम नहीं लड़ सकती और उसके पहले हमने 111 दिन भी देखे और उसके पहले के साड़े चार साल देखे कि किस तरह से यह आपस में लड़ रहे हैं कॉंग्रेस एक सरकस बन गई है और ऐसी पार्टी पंजाब को क्या भविश्य देगी जिसमें सारे एक दूसरे से लड़ रहे हैं यह सरकार कैसे चलाएंगे जब यह पार्टी नहीं चल सकती आज हम आदमी पार्टी एक परिवार की तरह है एक टीम की तरह है पंजाब का पूरा एजंडा तयार कर रही है और पंजाब का विकास कैसे होगा अगले पांच साल में वो जनता के साथ पंजाब के विकास की बात कर रही है अब मैं एक शायद इस चुनाव का सबसे महत्वपून स्टीट्मेंट करने जा रहा हूं चन्ने साब दो सीटों से लड़ रहे हैं ख़दूर साब से और बदौर से चमकौर साब से और बदौर से सॉरी चमकौर साब से और बदौर से हमने दोनों सीटों पे सर्वे कराए हैं एक बार कराया नतीजे बड़े शौकिंग आये फिर दुबारा कराया फिर तिबारा कराया तीन बार सर्वे कराये चन्नी साब दोनों सीटों से हार रहे हैं और आम आदमी पार्टी 52% पर चंणी साब 35% पर बदोर से आम आदमी पार्टी 48% पर चंणी साब 30% पर तो वो CM चहरा तो हैं लेकिन CM नहीं बनेंगे जब MLE नहीं बनेंगे तो CM कैसे बनेंगे लोग उनसे बहुत ज़ादा नाराज हैं खासकर चमकौर साब के लोग जहां से वो 2007 से MLE हैं वहां के लोग उनसे बहुत ज़ादा नाराज हैं आप मेंसे कई लोगों ने वहां जा जाके उनके इलाके में लोगों से बात भी की हैं सब लोग कहते हैं कि जितनी रेता चोरी हो वो सारी उनके संड्रक्शन में हो रही है, उन्होंने जनता के लिए कोई काम नहीं किया, तो इन दोनों सीटों से चन्नी साब हार रहे हैं, तो उनके सीएम बनने का तो कोई सवाली नहीं उठता, वैसे तो कॉंग्रेस भी हार रही है, अगर आपके कोई प्रशन है इस बारे म काल या परसों में बताते हैं, उसके भी सर्वे करा रहे हैं हम लोग, वहां भी काफी शॉकिंग नतीजे है, लेकिन एक बार थोड़ा और कंफर्म कर लेते हैं, देखो जी हम गाली गलोच तो हमें करने नहीं आते, गाली गलोच की राजनीती हम करते नहीं है, वो उनको मु बनवाएंगे, तो वो कहते हैं केजरी वाल बाहरी है, मैं कहता हूं हम अस्पताल बनवाएंगे तक है, वो कहते हैं केजरी वाल के कपड़े खराव हैं, मैं कहता हूं हम पंजाब में बिजली 24 घंटे करेंगे, बिजली मुफ्त करेंगे, तो वो कहते हैं केजरी वाल काला ह है तो उनको कहना तो गालियां उनको मुबारक काम हमें इसमें कॉपी क्या करना है मेरा परिवार आया था वो करने के लिए आज प्रियम का जी आ गई इसमें कॉंपिटिशन थोड़ी है यह फेक नियूज है ऐसा यह बिलकुल गलत बयान है मुझे खुशी है कि आज आपने यह दिखाया एक यह गलत नियूज फैलाई जा रही है अकाली दल के दौरा जिस पे कल इलेक्शन कमिशन ने एक्शन भी लिया है उन्होंने इसको हटाने के लिए और किया है कि दस साल से गाड़ियां पंजाब में बंद की जाएंगी ऐसा कोई हमने एलान नहीं किया ऐसा कोई हमारा विचार नहीं है यह भी चन्नी जी का चमतकार है 111 दिन में उन्होंने अगर्जब के चमतकार किये हैं यहांपे कि उन्होंने खुदी अपनी जांच करा ली उन अफसरों से जांच कराई जो उसी इलाके के थे जो शायद रेता-चोरी में मदद करते हूंगे उसी इलाके के उपर से नीचे तक जो अफसर थे उन्हीं को कहा दिया भी तुम अपनी जांच करके बताओ जब यह CM बनेंगे असली जाच यह कराएंगे तब असली जाच जब यह कराएंगे तो दूद का दूद पानी को पानी एक नटिन कर आप आप अपनी जांच कोई कैसे करा सकता है अपनी जांच करा के चार दिन में क्लीन चिट भी ले ली कोई एफायर हुई एफायर के बाद ही तो पावर आती है करने की कुछ नहीं हुआ अच्छा दूसरी चीज हमें पता चला है एडी के अंदर उनके भांजे ने चन्नी के यह कबूल कर लिया कि यह पैसा चन्नी जी का है ट्रांस्वर पोस्टिंग का यह सारा पैसा उनका है मैं यह जानना चाहता हूँ एडी में अगर कोई इस तरह से कबूल कर ले और किसी का नाम ले तो उसकी तो तुरंत गिरफतारी होती है इडी चन्नी साब को गिरफतार क्यों नहीं कर रहा है हिसाब से तो उनकी गिरफतारी होनी चाहिए थी उनसे गिरफतार करके उनसे इंवेस्टिकेशन होनी चाहिए थी इंटरोगेशन होनी चाहिए थी अगर उनके भांजे ने ने उनका नाम ले लिया है कबूल कर लिया है मैं नहीं कहा रहा, जी देखो, आपका चैनल और मैं यहां कई लोगों को जानता हूँ, आप ही लोगों ने चमकौर साथ में जा जाके जनता से बात की, और सारी वहां के जनता कहा रही है, जी चन्नी जी के संडक्शन में यहां पर रेता चूरी होती है, उसकी जांच को होनी तो जाच निश्पक्ष जाच कैसे होगी कौन करेगा एडी ने एक जाच की उसमें निकल के आया कैश मिला नोटों की गड़ियां मिली बेनामी एंट्रीज मिली वहां पे बड़ी बड़ी गाड़ियां मिली वो तो कोई नहीं जुठ ला सकता ना जाच परेगा पर्टी वहां पर्टी नोटी यह पर्टी अन्होंने लिए पहला तो यह स्वाल ना प्रवान कीता जिस विले उनने नांस कीता कि तेरा सूत्री जाओ परताब सिंह बाजबा के रहे हैं मैनिफेस्टों कुमेडिया चेर्मन मैं हैं इता मीटिंगी नहीं होई कादे एक के मेली इखता जी मैनिफेस्टों चो सिद्धु साहब जड़े ने उनननों एक सीड तक हो महदूद ने ते उनननों मौडल पर जावद है सो ओ मौडल पहला है कांगरस्टों पर वान गी लेलन सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें देखो चीम साहब आए इननने महलामा बासते है यारपी यह अनौस की थारा साल तो पर नो हरेक मैल एक मिन एक मिन लेट में फिनिश तो सिद्धु साहब करो है इस तोजी कितके में देता हूंगे चार देना बाद आप ही कह रहे सी मैं दो है आरपिय देऊंगा ना अठसलेंडर देऊंगा पंज मी पासने आठ नो बंद्राह जार नाट स्कूर्टियां नाट लेप्टाप हो अ मतलब लोक ने दा मजा कोड़ाया सगलद के जड़िया, पार में पास स्कूरियां जड़ियां इन मिल निए इस सिर्फ उनना नही स्मार्ट फॉन मिल गए तो यह है कुछ कर रहे ने कुछ भी लिखी जन देने कुछ भी असी गरंटियां देती हैं पूरा रोड मैप बना के कर सक दें बजट के थुआ हुगा और करके दिखा मांगे जिमें दिली दिविच करके रिखाया है थैंक यू अब नहीं होन तुस्वार वड़ा यह जवाब भी तोड़ाई आज है कि के ऐसेर सिवाया को यू दिखो छी उन नोयू उननों मुभारक शवदा वली यह नहीं जो भी बहुत बोल देने पत्रकारान वी तूंँ परके बोल देने ते यह उनuh तो ठीक है ओ जनेरेशन बास ते लड़ रहे हैं असी जीडिया करंट जनेरेशन है उन्हों बचाहून बास ते लड़ रहे हैं मुझे नहीं लगता बीजेपी की पांच से ज्यादा सीट आएंगे पांच भी ओवरेस्टीमेट है मेरी नजर में